हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel bird dreams. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाकर प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों आज का वीडियो का टॉपिक है, मेरे पास बहुत सारे भाइयों के यही कमेंट आते हैं कि भाई हमारे Bajri tote जो हैं ब्रीड नहीं कर रहे हैं, काफ़ी टाइम से हमने उन्हें पाल रखा है, तो हमारे birds breed क्यों नहीं कर रहे हैं। दोस्तों हर किसी का यही सपना होता है, जब हम बर्ड अपने घर लेकर आते हैं तो यही सपना होता है कि हमारा बर्ड ब्रीड करे। तो जब बर्ड ब्रीड करता है तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है दोस्तों, लेकिन जब काफ़ी टाइम हो जाता है हमारे बर्ड ब्रीड नहीं करते तो हम मायूस हो जाते हैं कि हमारे बर्ड क्यों नहीं ब्रीड कर रहे, उनके यहाँ तो ब्रीड हो रही है, हमारे यहाँ क्यों नहीं ब्रीड हो रही है। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे और जो मैंने वीडियो में बताया उसको फॉलो करेंगे तो मैं 100% गारंटी से कह सकता हूँ कि आपके यहाँ भी ब्रीड ज़रूर होगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपने ज़्यादातर यही सुना होगा सभी लोगों से कि आप Bajri तोतों को पालने की शुरुआत जो है पट्ठे से करें। जो एडल्ट Budgies होते हैं आप उन्हें लेकर आएँ और उनसे अपने घर लाकर ब्रीड कराएं। आपने सभी से यही सुना होगा कि एडल्ट पेयर जो होते हैं उन्हें आप लेकर आएंगे और उनसे ब्रीड लेंगे तो उनमें कुछ ना कुछ कमी होती है, तो आप पट्ठों से शुरुआत करें। दोस्तों ऐसा होता है कि अगर हम पट्ठों को लेकर आते हैं अपने घर और हम उनसे ब्रीड कराना चाहते हैं तो दोस्तों देखिए, ना तो हमें एक्सपीरियंस होता है कि बर्ड से किस तरह से ब्रीड लेनी है और ना ही हमारे बर्ड्स को एक्सपीरियंस होता है, क्योंकि उन्होंने कभी ब्रीड नहीं की होती है। पट्ठों ने कभी ब्रीड नहीं की होती है, उन्हें ब्रीड का एक्सपीरियंस नहीं होता और हम लोगों को भी एक्सपीरियंस नहीं होता। हम बिगिनर्स होते हैं, हमें पता नहीं होता है कि बर्ड से ब्रीड किस तरह से लेनी है। तो दोनों ही अनजान होते हैं, दोनों को एक्सपीरियंस नहीं होता ब्रीड करने का और कराने का। तो दोस्तों पट्ठे हम लेकर आते हैं और इंतज़ार करते रहते हैं तो काफ़ी टाइम हो जाता है, हमारे यहाँ ब्रीड नहीं होती। देखिए मैं मना नहीं कर रहा कि आप पट्ठों से शुरुआत ना करें। देखिए आप पट्ठों से शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन आपको काम ये करना है कि आपको कहीं से भी किसी भी ब्रीडर से जो बर्ड पालते हो उनसे आप रिक्वेस्ट करके एक ब्रीडर पेयर ज़रूर लेकर आएँ अपने केजेस और कॉलोनी के लिए। देखिए आप जब भी ब्रीडर पेयर को लेकर अपने घर आएंगे तो उसने पहले ब्रीड की होती है, तो उसे ब्रीड करने का एक्सपीरियंस होता है, तो वो आने के बाद आपके घर पर 1-2 महीने बाद सेट होने के बाद बहुत जल्दी ब्रीड कर देता है, क्योंकि उसे एक्सपीरियंस होता है पहले ब्रीड करने का। तो दोस्तों आप जो है किसी से भी रिक्वेस्ट करके एक ब्रीडर पेयर ले लें, चाहे 100, 200, 500 रुपये आपके एक्स्ट्रा चले जाएं, लेकिन आप ब्रीडर पेयर ही लेकर आएँ अपने घर पर एक ज़रूर। ब्रीडर पेयर लाने से ये फ़ायदा होगा दोस्तों, आपके जो दूसरे बर्ड हैं वो भी उसको देखकर ब्रीड करने लगेंगे। जब आपका ब्रीडर पेयर ब्रीड करेगा तो एक को देखकर दूसरा बर्ड भी ब्रीड करने लगता है, तो जब आपका ब्रीडर पेयर ब्रीड करेगा तो दूसरे बर्ड भी ब्रीड करने लगेंगे। साथ ही फ़ायदा आपको ये भी होगा कि आपके ब्रीडर पेयर जो आप लेकर आएंगे वो आपके घर ब्रीड कर देगा, तो उसके जो चिक्स निकलेंगे वो भी उसको देखकर ब्रीड करने लगेंगे। तो आपको करना यही है कि आपको किसी से भी रिक्वेस्ट करके एक ब्रीडर पेयर लेकर आना है अपने बर्ड्स के साथ। चाहे तो आप एक ही पेयर रख सकते हैं, वो ब्रीडर पेयर रख लें, आप उससे ब्रीड ले लें, या फिर अगर आप ज़्यादा बर्ड पालना चाहते हैं और पट्ठों से शुरुआत करना चाहते हैं तो पट्ठे लेकर आएँ और उसके साथ आप एक ब्रीडर पेयर ज़रूर रखें, जो कि एक्सपीरियंस होगा उसे ब्रीड करने का। जब वो आपके घर आएगा तो वो ब्रीड करेगा, उसको देखकर और भी बर्ड ब्रीड करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये आप जो है इसको फॉलो करेंगे तो आपके घर ज़रूर ब्रीड होगी। वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगती है तो उसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, मुलाकात होती है अगली वीडियो में। Okay, good bye.